और राइट मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों मैं हूं हारिस सुपान आप लोग ने भी टेस्ट माइस देखा होगा और आपने देखा होगा कि यह उल्टा लेने के देने पड़ गए अपनी तरफ से हुश्यारी की ऐसी फ्लाट पिच बनाई के चलो यार हम कम से कम हारेंगे ने लंबे-लंबे सो बनाएंगे बाबाराजम की एवरिज उपर करेंगे मुहमद रिजवान की एवरिज उपर करेंगे गोरे बिचारे आएंगे कुछ कारण ने पाएंगे हाला के हर दुनिया में हम देखते हैं कि जो होम टीम होती है उसको एडवांटेज होता है अपनी तो होता ना और आपको याद होगा कि यह इस तरह की चवली को यह यूनीक नहीं आए यह पहले इन्होंने भी अस्टेलिया जो होके गया था पाकिस्तान से अर्लिय दिशियर मार्च में तो यह देखें उसमें भी दो मैच्चिस ड्रॉन किये पिंडी की पिच को तो मेरा ख चार सो पांक पांच सो रन बनाएंगे फिर वही हुआ पाकिस्तान ने टू सिक्स्टी एड़ टू थेटी फाइव किया अँग्लेंड ने पहले दिन से आके उन्होंने सिक्स रॉन्स पर ओवर की स्पीड से स्कूर किया यह जो पहले जो दो मैच्चिस और स्टीलिया के भी हो गए कि उन्होंने किवेंशनली खेला उन्होंने थ्री त्री एन फिर अफ रंव रून्स को अच्छा समझा लेकिन इंग्लैंड आया ओवर सिक्स हंड़र रून्स और यह उन्हर्ड आफ है ऐसा कभी भी नहीं हुआ तो उन्होंने कहा कि हमने इस फ्लाट पिच्च को और टाइम निकाल देगा लेकिन उन्होंने इतने तेजी से स्कोर किये इतना मारा कि फिर भी इतना टाइम उनके पास बच गया कि उन्होंने आपकी आखरी मैच में आखरी दिन में दस विक्टे लेनी थी तो उन्होंने बीस विक्टे ली वही वही तीम है जिसने बीस हटिया पिच के उपर मैच जीत लिया और अगला मैच होना है मुलतान में उधर भी बेड़े घर को ने उधर भी यही लाग रहा है कि लेकिन मज़ा यह आएगा कि आप उसी मेंटालिटी के सथाएंगे उन्हों ने करना हमने पेल ना इनको तो अब देखते हैं यह क्या करते ह चाहिद यह कहें कि यार पिच को नहीं यार तोड़ा एवन कॉंटेस्ट होना चाहिए लेकि मुझे नहीं लगता क्यूंकि इन्हों ने इतने अर्से बाद हमेशा से हमारे पास पहले स्रिलंका आई जिंवाबे आई बड़े अर्से से तरले का रहे थे कि कोई गोरी टीम आ या कम से कम पाकसान को एक सेफ कंट्री का एक वो तो मिले पिच ऐसी बना दी है कि किसी को दिल भी नहीं कर रहा होगा देखने को मैच हाला कि इतनी स्पीड में स्कोर हुआ कि मज़ा आना चाहिए था लेकि बिलकुल मज़ा ने आया मैंने सिर्फ आखरी दो दिन का टेस का था है वो भी इसलिए कि शायद अब देखते हैं रिजल्ट आना है कर नहीं आना तो हैं इंग्लेंड की जो टीम है मेरा ख्याल से जो अलेफंट इन रूम ऑबिसली बैंड स्टोक्स की जो कैप्टेंसी है अन हर्ड औफ और वो मैं इंग्लिश कोमेंटेटर्स को सुना थ था हूँ कि ब्रेंडन मैंगलम ने यह नया फॉर्मूला लेके आया है नई फिलासोफी लेके आया है कि हमने इसको टेस्ट मैंज को खूब पेलना है चलो यह तब पिछ फ्लैट थी साड़े च्छे रन की आवरीस उन्ना ने पहली इनिंग में स्कोर किया दूसी इनिंग मे 360-350 run score कर सकते हैं और तकरीबन साड़े 4 सेशन में आप 500 से उपर score कर सकते हैं अगर आप इस speed से score करेंगे let's just imagine ashes होती है Australia में होती है मज़ा आएगा महाँ पर तो अगर आपने 500-500 score कर लिया देड़ दिनों में तो ये तो पूरा test cricket का जो पूरा formula बदल जाएगा क्योंकि फार्मूला यह होता है पहले दो दिन लंबी इनिंग खेलें साड़े 500 run बनाए फिर दूसरी इनिंग के उपर pressure होता है score board का लेकिन अगर वो भी दो दिन निकाल जाती है score मैच करने में तो आखरी एक डेड़ दिन बचता है फिर वो declaration के उपर depend करता है तो mostly फिर ऐसा होता नहीं लेकिन यह जो philosophy है कि जादा score करना डेड़ दिन के अंदर इतना score काते है ना कि आपने result force करना दूसरी टीम को पर बड़ा pressure आएगा and that's going to be very interesting but and I hope के यह वैसे बैस हो जाता है पहली दफ़ा ऐसे होता पूरी दुनिया में जब को टीम हारती है तो लोग टीम को criticize करते है Pakistan एक unique case है कि टीम हार यह लोग सारे cricket board को गाली दे रहे कि यह क्या pitch बनाई है तुमने I mean पता नहीं यह क्यों इस तरह करते है क्या इनको वो पांचवे दिन की pitch को आप देखें आपको foot mark नजर नहीं आएंगे जब यह पांचवे दिन स्टार्ट हुआ था आपको ballers के foot mark नजर नहीं आएंगे इतनी फ्लैट लागना थे सिमट के उपर पेच बनाई हुए तो I hope कि यह इससे बेतर हो ताके मैं जितने commentators को देख रहा था वो क्योंके result अग जो force जो result आया है वो England की brilliance की वज़ा से आया अगर England में वो brilliance ना होती जो कि Australia में भी नहीं थी जो पहले दो test matches ड्रॉव हुए थे पिछले साल अर्लिय अदिशियर जब अस्टेलिया आया था तो लेकिन ये England की brilliance है कि उन्होंने तना अच्छा match किया और उन्होंने का नई जितनी मर्जी चलाकियां कर लो जितनी मर्जी एरा फेरियां कर लो हमने match जीत के जाना मेरे इस नेक काम को जारी रखने के लिए मुझे पेपैल या पेट्रियोन पर जूर सपोर्ट कीजिए ताके मैं अपना पैगाम ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पंचा सकूँ